अब चुनाव तो होने हैं 200 सीटों पर और उसमें एक Chhabra विधानसभा क्षेत्र जो है ये भी अपने आप में एक हाईलाइट सीट मानी जाती है, हॉट सीट मानी जाती है। यहाँ का विधानसभा चुनाव भी हमेशा एक Rajasthan में नज़र पर होता है, क्योंकि भाजपा से जो यहाँ कद्दावर नेता हैं, अभी सिटिंग एमएलए हैं Pratap Singh singhvi, और उनको हराने वाले Congress के एकमात्र जो एमएलए रहे हैं Karan Singh Rathore, इनके बीच भी ज़बरदस्त मुकाबला देखने को मिलता है। 2008 में करण सिंह जीते, 2013 में उनका टिकट कटा, 2018 में बहुत करीबी मुकाबले से वो हार गए थे। आप खुद इस विधानसभा के रेजिडेंस करने वाले, रहने वाले मतदाता भी हैं आप, आपकी भी बारीक नज़र रहती है पूरी विधानसभा में।
मतदाता हूँ।
तो इस विधानसभा के अंदर क्या समीकरण इस बार बैठेंगे, क्योंकि दोनों ही पार्टियों के अंदर अंदर खाने की जो आवाज़ें हैं, कहीं ना कहीं भाजपा में भी गुट सक्रिय हैं और Congress में भी गुट सक्रिय हैं। ये दोनों ही आमने सामने होंगे या फिर कोई दो नए चेहरे सामने होंगे?
देखिए, बिल्कुल बहुत कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है, दोनों पार्टियों में काफ़ी कुछ अंदरूनी चल रहा है।
बिल्कुल।
आपने जिनका जिक्र किया Pratap Singh singhvi छः बार के विधायक हैं, लेकिन उनका कहीं ना कहीं जुड़ाव ज, वो जग जाहिर है कि उनका vasundhara से जुड़ाव है।
बिल्कुल।
वो vasundhara गुट के हैं, vasundhara खेमे के। वो कई मंचों पर, कई बयानों में, मेरे साथ उनका इंटरव्यू है उसमें भी वो कह चुके हैं कि हमारी नेता तो vasundhara राजे ही हैं।
बिल्कुल।
तो अगर vasundhara राजे को पावर मिलती है, यानी उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाता है, तब तो Pratap Singh singhvi भी चुनाव लड़ेंगे, यानी उनकी सीट सेफ है।
बिल्कुल। लड़ेंगे। थे, थे।
और अगर कुछ ऐसा कुछ होता है तो कहीं ना कहीं जो vasundhara राजे के जो समर्थक हैं उन पर भी गाज गिरेगी।
बिल्कुल।
और जैसा कि आपने कह ही दिया है कि अंदरूनी पार्टी में चल रहा है, तो भाजपा में यहाँ भी अंदर कई सारे गुट सक्रिय हैं, कई सारे लोग हैं, क्योंकि छः साल यानी छः बार, छः साल नहीं, छः बार के वो विधायक हैं, तो कई सारे लोग ऐसे सक्रिय हैं जो चाहते हैं।
छह बार के विधायक। बिल्कुल।
और भाजपा का अपना भी एक सर्वे होता है हर विधानसभा का, तो कुछ सर्वे की वो रिपोर्ट्स भी हैं और, और भी कई सारे फैक्टर हैं, और वो लोग सक्रिय हैं, तो वो लोग भी चाहते हैं कि उनको हटाकर दूसरा कोई चुनाव लड़े।
बिल्कुल। नया चेहरा है।
लेकिन वो छः बार के विधायक हैं और मंत्री भी रह चुके हैं, vasundhara राजे के तो बिल्कुल करीबी हैं। अगर vasundhara राजे को टिकट बांटने की वो मिलेगी तो उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी तो Pratap Singh singhvi ही होंगे, उन्हें ही उतरना पड़ेगा।
Pratap Singh, बिल्कुल।
वैसे ही Congress की अगर हम बात करें तो Congress में अभी तक तो फ़िलहाल तक अभी तक सिर्फ एक ही चेहरा है, जो पूर्व विधायक करण सिंह हैं, वही सक्रिय भी हैं और टिकट के दावेदार भी वही हैं। लेकिन चुनाव जब नज़दीक आएंगे, क्योंकि पिछली बार वो जीते हुए विधायक थे, इसके बावजूद उनका टिकट काट दिया गया, कोई और आज प्रत्याशी आया।
बिल्कुल।
और पिछली बार भी जब उन्हें टिकट दिया गया था दो हज़ार अठारह वाले चुनाव में, उस टाइम भी नाथूलाल अग्रवाल भी काफ़ी क्लोज थे फाइट में टिकट की, कहीं ना कहीं pramod Jain Bhaya के वो करीबी बताए जा रहे थे।
अठारह में। बिल्कुल। बिल्कुल।
और इस तरह से और भी कई दावेदार हैं Congress में भी।
निर्दलीय खड़े हो गए थे वीरभद्र सिंह, वो भी Congress के ही थे।
हाँ, वो वो एक वो वो एक फैक्टर रहा, वो भी निर्दलीय खड़े हो गए थे। तो इस तरह से अभी तक पिक्चर क्लियर नहीं है। वैसे तो मेन दावेदार तो ये दोनों ही हैं, ऐसा लग रहा है कि दोनों के बीच ही फाइट देखने को मिलेगी।
लेकिन मेन karan singh Rathore का नाम है, वो आपका कहना बिल्कुल सही है। पिछले अगर तीन चार साल की Chhabra की और chhipabarod की राजनीति की बात करी जाए, Congress की सरकार होते हुए भी दोनों पंचायतों में प्रधान नहीं बने। Chhabra में तो इस कदर नाटकीय घटनाक्रम हुआ कि यहाँ के जो प्रधान के दावेदार थे, जिनको टिकट दिया था पार्टी ने, मान सिंह धनोरिया, उनको प्रस्तावक तक नहीं मिला पार्टी का कोई। नगर पालिका के अंदर पूर्ण बहुमत होने के बावजूद भाजपा के चेयरमैन बन गए। तो ये सारी रिपोर्ट्स भी तो जाएंगी, संगठन के अंदर इस चीज़ की भी चर्चा चलेगी। और ठीक है, सिटिंग एमएलए नहीं है, वो पूर्व विधायक हैं, उनकी भी जिम्मेदारी आएगी। उसके अलावा संगठन के जो यहाँ काम करने वाले थे उस वक्त के लोग, उन पे भी जिम्मेदारी आएगी। तो चांसेस तो हैं हालांकि उनको टिकट मिल जाए, लेकिन अगर टिकट नहीं मिलता तो Chhabra chhipabarod विधानसभा क्षेत्र के अंदर आपको लगता है कि कोई यहाँ पे ऐसे कोई कद्दावर हों जिनको पार्टी प्रमोट करे या कोई बाहरी उम्मीदवार?
नहीं, बाहरी के चांसेस तो बहुत कम हैं अभी तक के हालात को देखते हुए, क्योंकि Chhabra जो है <clears throat> अगर आप सिर्फ Congress की ही बात कर रहे हैं कि Congress के जो विधायक हैं उनकी कार्यशैली पर आप सवाल उठा रहे हैं, तो देखिए अभी तक के तो हालात ऐसे हैं कि वो दौड़ में सबसे आगे नज़र आ रहे हैं टिकट की, क्योंकि पूर्व विधायक भी हैं और पिछला चुनाव भी वो काफ़ी कम मार्जिन से वो हार रहे हैं, सक्रिय भी हैं और ऐसा कोई चेहरा नज़र आ नहीं रहा है।
बिल्कुल
लेकिन मैं कह रहा हूँ जब चुनाव में टिकट वितरण होगा या पर्यवेक्षक आएंगे तब कई सारे लोग दावेदार होंगे। हो सकता है जो नगर अध्यक्ष थे दिग्विजय सिंह, अगर हो सकता है पायलट को कहीं ना कहीं हुआ तो हो सकता है वो उस नाते वो भी आगे आ सकते हैं।
कि चले, बिल्कुल बिल्कुल।
जो आप जिनका आपने नाम लिया पूर्व प्रधान मान सिंह जी, वो एक बार लड़ भी चुके हैं, वो पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं, वो करीबी वो चार चुनाव लड़ चुके हैं, वो खुद भी दावेदार हैं तो वो फिर से आएंगे।
मान सिंह धनोरिया, वो भी बहुत करीबी हैं, चार चुनाव लड़ लिए वो, तीन बार Congress के सरदार
नाथूलाल जी का मुझे पता नहीं, हो सकता है ज़्यादा एज की वजह से आजकल वो सक्रिय नज़र आ नहीं रहे, तो हो सकता है वो ना करें, लेकिन हो सकता है तब तक अगर उनका स्वास्थ्य अच्छा हुआ तो हो सकता है वो भी दावेदारी करते हुए नज़र आएँ। तो ऐसे कई चेहरे हो सकते हैं। बीच में सुनने का आ रहा था कि एक युवा छात्र नेता हैं राजस्थान यूनिवर्सिटी से नरेश मीणा, वो भी कहीं ना कहीं तैयारी करते हुए नज़र आ रहे थे, अभी हाल फिलहाल वो कहीं नज़र नहीं आ रहे हैं।
नरेश मीणा, बिल्कुल
तो वो भी अगर जैसे कि Sachin Pilot का कुछ चलता है तो हो सकता है वो भी सक्रिय हो जाएं टिकट के, तो इस तरह कई सारी चीज़ें नज़र आ सकती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। एक और नेता हैं बड़े, chhipabarod विधानसभा पंचायत के जिला परिषद के पूर्व सदस्य भी रहे हैं महेंद्र चौधरी। पिछले चुनाव में भी काफ़ी उन्होंने फाइट की थी टिकट के लिए। आपकी अगर कई मुलाकात हो, अच्छे नेता हैं वो भी इस वक्त पूरी दौड़ में रहेंगे। अगर वो भी आते हैं और karan singh Rathore हैं, कई नाम हैं, दिलचस्प होगा, देखते हैं टिकट किसको मिलता है।
जी
बाकी विधानसभा चुनाव पूरे राजस्थान के अंदर बड़े दिलचस्प होने वाले हैं। बारां ज़िले की अगर और सीटों की भी बात करें, वहाँ भी आपकी बारीकी से, बिल्कुल वहाँ पे अगर आप बारीकी से नज़र रखते हैं, बारां और anta भी जाते हैं, किशनगंज शाहबाद का जो एरिया, बिल्कुल pramod Bhaya की जो सीट है anta वाली, उसके बारे में आप बताएं और पूरे ज़िले की जो राजनीति है उसके बारे में भी थोड़ा सा बताइए।
नहीं, जिले जिले की भी हम बात करेंगे, बता दें। हाँ, यहाँ उस पर मैं कुछ कहना चाहता हूँ जिले की राजनीति। दे, देखिए असल में क्या है कि पूरे बारां जिले में चार विधानसभा सीटें हैं।
और उन चार में से तीन विधानसभा सीटें प्रमोद भाया की मानी जाती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, तीन सीट
वो अकेले चुनाव नहीं लड़ते हैं, वो तीन सीटों पर चुनाव लड़ते हैं। वो वो खुद अंता मांगरोल से लड़ते हैं, लेकिन वो जो किशनगंज वाली जो सीट है वो एसटी के लिए रिजर्व है।
एसटी की है Nirmala sahariya, बिल्कुल,
Nirmala sahariya भी विधायक हैं और panachand Meghwal जो atru बारा से, वो दोनों उनके एक तरह से सहयोगी की तरह हैं और वो अपने साथ ये दोनों सीटें भी निकालते हैं और कहीं ना कहीं वो Chhabra की सीट को छोड़ देते हैं।
atru बारह, बिल्कुल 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 बिल्कुल,
यहाँ पर उनका इतना कोई ध्यान नहीं होता है।
ध्यान नहीं 2013 में उनके कैंडिडेट थे,
तो ये भी ये भी एक, जबकि वो एक बड़े लीडर हैं, बारां जिले से वो कैबिनेट मिनिस्टर हैं और पूरे बारां जिले की राजनीति पर उनका प्रभाव है।
बिल्कुल बिल्कुल
अब ये पता नहीं कि क्यों वो Chhabra की राजनीति पर या Chhabra विधानसभा सीट पर इतना ध्यान नहीं देते जितना कि वो बाकी तीन विधानसभा सीटों पर वो ध्यान देते हैं। अब इस पूरे फैक्टर में एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी होगी कि अभी हाल ही में जो जिला प्रमुख का चुनाव हुआ था, आपने Chhabra की बात की तो जिला प्रमुख के का जो चुनाव हुआ था उसमें बहुमत भाजपा के पास था, लेकिन भाजपा की सीट को हराकर प्रमोद भाया की जो वाइफ है उर्मिला जैन भाया, वो जिला प्रमुख बनी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, 2020 में तेरह बारह को उर्मिला भाया
तो कहीं ना कहीं भाया ने अपनी अपना प्रभुत्व, अपनी सत्ता साबित कर दी, लेकिन उसने कहीं ना कहीं जो एक भाजपा का जो वोटर था, जो ब्राह्मण समाज के लोग थे, वहाँ से ब्राह्मण समाज की दावेदार थी, तो उन्हें हार का सामना करना पड़ा, तो उनमें वो नाराज़गी है।
बिल्कुल बिल्कुल सामना करना पड़ा, बिल्कुल
अब वो नाराज़गी चुनाव तक चल पाती है या नहीं चल पाती, ये वो अलग बात होगी कि चुनाव में भी अभी भी कुछ ही महीने का वक्त बाकी है।
बिल्कुल,
अगर वो ब्राह्मण समाज ने उस नाराज़गी को दिल पर लिया कि जिला प्रमुख के चुनाव में हमारी कैंडिडेट किस तरह से हारी या कौन लोग, कौन नेता उसमें जिम्मेदार थे, तो इसका खामियाजा भाजपा के उन नेताओं को उठाना पड़ सकता है।
हारी भुगतना पड़ा,
और अगर हम बात करें तो पूरे बारां जिले में वैसे और कोई ख़ास मुद्दे नहीं हैं, हर कहीं के अलग अलग क्षेत्रीय मुद्दे हैं, लेकिन Chhabra का जो सांप्रदायिक तनाव वाला जो मुद्दा था वो यहाँ के विधानसभा चुनाव में हावी रहेगा।
बिल्कुल रहेगा, बिल्कुल
वो बिल्कुल उसके बाद कई सारे लोगों ने काफ़ी सबक लिया है। Chhabra विधानसभा की अगर हम बात करें तो जो लोग उसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से इन्वॉल्व थे या जिनको उसका नुकसान उठाना पड़ा, उन सब ने, और लोग खामोश हैं, दोनों पक्षों के लोग, वो चुनाव का ही इंतज़ार कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
उन्होंने देखा है कि कौन लोग थे जो हमारे उस वक्त उस दुख की घड़ी में हमारे साथ थे, चाहे वो Congress के पूर्व विधायक हों या भाजपा के मौजूदा विधायक हों।
कंधे से कंधा मिला खड़े हुए,
और अभी आपने देखा कि हाल ही में कई सारे राजनीतिक घटनाक्रम इस तरह के हुए हैं, जैसे कि गुर्जर समाज के बड़े नेता यहाँ आके गए, कर्नल किरण सिंह बैंसला के जो सुपुत्र थे विजय बैंसला, वो आए और आए और आकर के जिस तरह की बात वो यहाँ कह कर गए कि वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, तो किस तरह का संकेत वो दे रहे हैं आपको समझना पड़ेगा।
आए, बिल्कुल नहीं चले, बिल्कुल बिल्कुल,
कई दिनों से यहाँ पर किसान आंदोलन चल रहा है, तो वो किसान आंदोलन भी असर करेगा।
छः महीने से ज़्यादा हुआ, बिल्कुल,
आपने देखा, आपने बात की कि किस तरह से प्रधान का चुनाव हुआ, तो उसी प्रधान के चुनाव में भाजपा से नाराज़ होकर एक प्रत्याशी चले गए जो भी थे, क्योंकि वो खुद भी दावेदार थे और वो कहीं ना वो नाराज़गी भारी पड़ेगी आने वाले विधानसभा चुनाव में, अगर वो नाराज़गी तब तक बनी रही और उसको समय रहते दूर नहीं किया गया।
जय नारायण नागर, बिल्कुल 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 बिल्कुल,
और ये जो किसानों ने जगह जगह जो रैलियाँ की, सभाएँ की हैं, तो एक तीसरा मोर्चा भी यहाँ पर तैयार हो रहा है भाजपा Congress के अलावा, और उसका नुकसान ऐसा नहीं सिर्फ bjp को उठाना पड़ेगा, वो जो उस उसका नुकसान दोनों को बराबर होगा, भाजपा Congress दोनों को बराबर नुकसान होगा।
सक्रिय Congress को,
यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला भी देखने को मिल सकता है।
अब बारह और मांगरोल की आपने बात की तो अभी तक वहाँ पर भाजपा की तरफ से भाया के मुकाबले में मांगरोल anta की जो सीट है तो कोई दावेदार सामने नहीं आ रहा है, क्योंकि पिछली बार तो जो उनके पूर्व कृषि मंत्री थे प्रभुलाल जी सैनी, उन्हीं को लाकर जब चुनाव लड़ाया था और उन्होंने हरा भी दिया था एक बार।
हम्म, प्रभुलाल सिंह हरा भी है,
और अब इस बार वहाँ का कोई लोकल इस तरह का नेता नज़र आ नहीं रहा है, तो देखते हैं क्या कुछ होगा उनको, क्योंकि अगर भाया को उलझा दिया तो बाकी दो सीटों पर भी उसका असर पड़ेगा।
असर पड़ेगा।
Chhabra का जो कैंडिडेट होगा वो अपना इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ेगा, जो भी कैंडिडेट होगा, क्योंकि भाया का इतना इतना ध्यान Chhabra की सीट पर होता नहीं है। तो ये कुछ है।
तो भाजपा और Congress विधानसभा Chhabra सीट की अगर बात करें, आप कह रहे हैं तीसरा मोर्चा भी बड़े पावर के साथ आ सकता है, उसमें जय नारायण नागर ब्राह्मण लॉबी जो अंदर ही अंदर नाराज़ है भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से कि आखिर ये हुआ क्या, बहुमत होने के बावजूद हम हार गए।
नाराज़ है।
जय नारायण नागर एक बड़ा नाम है भाजपा के लिए, काफ़ी समर्पण भाव से मंडल अध्यक्ष थे, वो जीत के आए थे और अंतिम क्षणों तक भी किसी को नहीं पता था कि उनका टिकट इस तरह से काट दिया जाएगा। तो एक नागर समाज का भी बड़ा वोट बैंक है। अब ये बड़ा दिलचस्प होगा मुकाबला, ये तो चुनाव के वक्त ही पता लगेगा। फिलहाल अगर बात करें हम Congress के लिहाज से, मुस्लिम समाज एक बहुत बड़ा वोट बैंक है। पिछले एक दशक के अंदर कहीं ना कहीं देखने में आया है कि Congress का माइनॉरिटी के साथ उतना ही अटैचमेंट है कि आप वोट हमें देकर जाइए, आगे हम आपके लिए आ, क्या कर सकते हैं वो देखेंगे, और वो देखने देखने में वक्त निकल जाता है। जिस तरह से एक उम्मीद होती है मुस्लिम समाज को कि Congress की सरकार है, हमारी उम्मीदें पूरी होंगी, हमारे साथ कुछ अच्छा होगा। जैसे अभी पैरा टीचर्स का ही आप मा, मामला ले लीजिए, आप जयपुर में बहुत नज़दीकी से उनको वॉच करते हैं, क्या रहेगा मुस्लिम समाज का इस चुनाव के अंदर?
देखिए, सिर्फ राजस्थान की बात नहीं करें, अगर अदर स्टेट की भी हम बात करें तो आ, मुसलमान Congress से नाराज़ हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, और वो कहीं ना कहीं एक दूसरे मजबूत विकल्प की तलाश में रहते हैं, और जहाँ जहाँ उन्हें इस तरह का मौका मिला है उन्होंने Congress का साथ छोड़ दिया है, चाहे वो दिल्ली देख लीजिए या बिहार देख लीजिए या उत्तर प्रदेश देख लीजिए, और उसके बाद Congress की हालत भी आप देख लीजिए कि उन स्टेट्स में क्या कुछ रही है या किस तरह का संघर्ष उनको करना पड़ रहा है।
बिल्कुल
तो एक मजबूत सहारा है Congress को, अल्पसंख्यकों के वोट, माइनॉरिटी के वोट जो भी होते हैं, वो एक मजबूत सहारा है, कहीं ना कहीं वो उनको जिताने में मददगार होते हैं, जमानत बचाने में मददगार होते हैं। लेकिन राजस्थान में अगर कोई तीसरा विकल्प सामने आता है, इस तरह का मजबूत विकल्प, तो वैसे आपको पता है वो राजस्थान की राजनीति की हम बात कर रहे हैं, एम आई एम कहीं ना कहीं कोशिश कर रही है, तो कुछ नुकसान वो भी करेगी, माइनॉरिटी के वो माइनॉरिटी ही उनका वोट बेस है, तो वो अगर वो चुनाव लड़ते हैं तो कुछ सीटों पर वो नुकसान होगा।
बिल्कुल आ रहे हैं, करेंगे, बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल
या कोई तीसरा मोर्चा अगर मजबूत तीसरा मोर्चा बनता है या कोई कैंडिडेट ऐसा लगता है कि जो भाजपा Congress दोनों को हराने की उसमें है, क्योंकि माइनॉरिटी वोटर बहुत साइलेंट वोटर है, वो आखिर तक वॉच कर रहा है, देखेगा कि कौन कैंडिडेट है जो जीतने की पोजीशन में है, फिर उसके साथ भी वो जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल
वरना तो Congress के का वो भरोसेमंद साथी है, भले ही Congress उसके लिए कुछ कर रही हो या नहीं कर रही हो, लेकिन हर सीट के अलग अलग समीकरण होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
जैसे 200 विधानसभा सीटें, 200 ही विधानसभा सीट के अलग अलग समीकरण हैं। कई जगहों पर प्रत्याशी पार्टी ना देखकर प्रत्याशी देखकर वोट देते हैं लोग, तो यही माइनॉरिटी में भी है कि वो प्रत्याशी को देखकर वोट देंगे कि कौन सा प्रत्याशी है जो जीतने की पोजीशन में, कौन सा है जो हमारे लिए कम जहरीला है, जिसके बयान इस तरह के भड़काऊ नहीं है या जो सांप्रदायिक नहीं है। तो ये सारी चीज़ें, मतलब बाकी मुद्दे अपनी जगह हैं, लेकिन शांति, सद्भाव, सौहार्द की बात करने वाला कौन है, इस त, इस तरह के मुद्दों पर ध्यान देते हुए भी माइनॉरिटी के लोग वोट करते हैं और यही आने वाले विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। सिक्योरिटी बड़ा मुद्दा है।
चलिए, आपसे एक लंबी और बड़ी ज्ञानवर्धक गुफ्तगू कही जा सकती है, बहुत सारे मुद्दों पर बात हुई। चलते चलते एक अहम सवाल और मैं आपसे करना चाहूँगा, मुसलमानों की लीडरशिप पैदा क्यों नहीं हो रही? हालांकि जो लीडर हैं वो ऐसे लीडर हैं जिन्हें Congress की ज़रूरत है, लेकिन ऐसे लीडर पैदा क्यों नहीं हो रहे जिन्हें Congress को कहना पड़े कि हाँ ये हमारा लीडर है, इसके साथ हमें काम करना है?
ये बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा है, ये बहुत ही अच्छा सवाल आपका कहा जाएगा। इसमें कमी दोनों तरफ से है। अब दो तरफ कौन है, एक तो समाज की भी इसमें कमी है, दूसरा पार्टी की भी इसमें कमी है। पार्टी कई बार ऐसे लोगों को चुन लेती है, यानी पार्टी खुद नेता बनाती है, या जो पहले से लीडर है, नेता है, उसको दरकिनार करके नए नेता पार्टी बना देती है जो उनके यसमैन हों।
बिल्कुल
आपको पता है जैसे राजस्थान में गुटबाजियाँ, जिस तरह की गुटबाजी हावी है, तो अगर गहलोत गुट से टिकट बांटे जाएंगे तो वो चाहेंगे कि वो उनके यसमैन हो, उनके कहने पर उनके हिसाब से चले।
बिल्कुल
वैसे ही पायलट गुट के लोग भी यही चाहेंगे, अगर हमने सिर्फ इन दो गुट की बात करें तो पार्टियां कई बार इस तरह के लोगों को पसंद करती है। दूसरा इसमें जो बड़ा आप कहें तो एक बड़ा रोल या बड़ा हाथ समाज का है। समाज भी उन्हीं लोगों के साथ जाती है जिनके पास पार्टी का टिकट होता है।
बिल्कुल।
अगर अभी जो मौजूदा विधायक हैं, अगर वो अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ जाते हैं, बगावत करते हैं और आने वाले चुनाव में बिना टिकट कर वो लड़ते हैं, यानी निर्दलीय वो चुनाव लड़ते हैं और उनके सामने Congress का कोई दूसरा मुस्लिम चेहरा ही होता है, तो ये देखने को मिल हो सकता है, ऐसा देखने को मिले कि वो बुरी तरह से चुनाव हार जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल होता है।
तो इसलिए भी वो लोग हिम्मत नहीं कर पाते। लेकिन कहीं ना कहीं ये कमज़ोरी है और कम्युनिटी में को भी ऐसे लीडर्स का साथ देना चाहिए जो कम्युनिटी के इश्यूज़ पर बोलते हैं, बढ़ चढ़ कर आगे आते हैं या पार्टी के फैसलों पर भी सवाल या निशान उठाते हैं, उन्हें मजबूती देना चाहिए। क्योंकि मजबूती नेता की जो मजबूती है वो वोटर से है। अगर उसको ये एहसास होगा कि मैं निर्दलीय भी चुनाव जीत सकता हूँ, अगर मैंने जनता के मुद्दे में उठा रहा हूँ, जनता की आवाज़ पर मैं खड़ा हो रहा हूँ तो जनता भी मेरे साथ खड़ा खड़ा होगी जब वक्त आएगा। तो ऐसे नेता की पार्टी भी सुनेगी और वो बिना किसी पार्टी के टिकट पर विधानसभा लोकसभा में भी जाएगा, तो तब ये लीडरशिप तैयार होगी।
बिल्कुल, फ़िलहाल तो अगर देश से लेकर प्रदेश तक बात करें तो कोई भी ऐसा कद्दावर मुस्लिम लीडर अभी तक देखने को नहीं मिला। इमरान प्रतापगढ़ी ज़रूर एक अभी थोड़ा सा उभर कर आए हैं, राज्यसभा के सांसद बने हैं, वक्तन फ़ोक्तन बात भी उठाते हैं अपने समाज की, कौम की। फ़िलहाल 2023 के आखिरी महीनों में जब विधानसभा के चुनाव होंगे, कितना मंथन Congress पार्टी इस पर करेगी कि माइनॉरिटी को किस तरह से राज़ी करके उसको अपने साथ फिर से जोड़ा जाए, ये तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। हमारी बात हो रही थी अब्दुल रहीम खान साहब से, जो सीनियर रिपोर्टर भी हैं और काफ़ी बारीकी से नज़र रखते हैं देश और प्रदेश की हर गतिविधि पर। आपने अपना कीमती वक्त निकाला हमारे चैनल के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
देश और प्रदेश की सियासत के ऊपर सभी राजनीतिक पार्टियों ने अपनी जाजम को बिछाना शुरू कर दिया है, सभी अपनी अपनी चालें चल रहे हैं। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि किसको शे होगी और किसको होगी मात। आप देखते रहिए देश हित की बात मातृभूमि के साथ और हमें दीजिए इजाज़त।